कवितावली उत्तरकांड से। देखिए, ध्यानपूर्वक सुने आप इसको, बहुत ही अच्छी व्याख्या आपके सामने प्रस्तुत की जाएगी। तो सबसे पहले इसमें आपको बोर्ड की परीक्षा में यदि पूछे तो सबसे पहले आप प्रसंग का उल्लेख जरूर करें कि प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक आरोह के तुलसीदास द्वारा रचित कवितावली के उत्तरकांड से लिया गया है, जिसमें महाकवि तुलसीदास अपने समय की अपने समय की जो यथार्थता है, अपने समय में जो गरीबी है, उस गरीबी का यथार्थ चित्रण करते हुए कहते हैं। क्या कह रहे हैं? किस भी किसान कुल बनिक भिखारी भाट, चाकर चपल नट चोर चार चेट की, पेट को पड़त गुन गढ़त चढ़त गिरी, अटत गहन गन अहन अखेट की, ऊंचे नीचे करम धर्म अधर्म करी, पेट ही को पचत बेचत बेटा बेट की, तुलसी बुझाई एक राम घन श्याम ही ते, आगी बड़वागी ते बड़ी ये आगी है पेट की। देखिए प्रिय विद्यार्थियों, यहाँ पे हम बात करें तो कवि तुलसीदास अपने समय में व्याप्त निर्धनता का, गरीबी का, बेरोजगारी का, जीविका विहीन लोगों का जो एक तरीके से क्या आ, माहौल बन गया है, उसका वर्णन करते हुए कवि कहते हैं। कवि कहते हैं कि चाहे मजदूर हो, चाहे किसान वर्ग हो, चाहे व्यापारी हो, चाहे भिखारी हो, चाहे भाट हो, चाहे नौकर हो, चाहे चप्पल नट हो, चाहे चोर हो, या फिर दूत हो, या फिर बाजीगर हो, किसी को भी अपना जीवन यापन करने का जो आधार है वो नहीं मिल रहा है और सभी किसी तरीके से अपना अपना पेट भरने का प्रयास कर रहे हैं। कवि ने क्या कहा? कवि ने कहा, हम ये लिखेंगे कि कवि तुलसीदास या महाकवि तुलसीदास अपने समय में समाज में व्याप्त गरीबी का वर्णन करते हुए कहते हैं कि चाहे मजदूर हो, किसान हो, चाहे व्यापारी हो, भिखारी हो, भाट हो, या फिर चंचल चंचल नट हो या चोर हो, या फिर चार यानी सेवक जिसे अपने दूत कहते हैं, दूत हो या फिर बाजीगर हो, सभी अपना अपना पेट भरने का प्रयास कर रहे हैं। यानी लोग हैं वो पेट भरने के लिए ही पढ़ाई कर रहे हैं, चाहे वे पढ़ाई कर रहे हैं या अनेक प्रकार की विद्याएं सीख रहे हैं, गुण गढ़त अनेक प्रकार की विद्याओं में पारंगत हो रहे हैं, तो भी वे पेट की आग को शांत करने के लिए ही कर रहे हैं। तो कोई जीविका के लिए ऊंचे ऊंचे पहाड़ों और पर्वतों पर पर चढ़कर वहाँ पर अपनी जीविका को खोज रहा है। कवि कहते हैं कि लोग दिन भर अटत गहन गन अहन अखेट की। यानी कवि कह रहा है कि दिन भर शिकारी लोग हैं, वो शिकार की तलाश में घने जंगलों के अंदर भटकते रहते हैं। फिर आगे कवि कह रहा है, पेट को ही नहीं, ऊंचे नीचे कर्म अधर्म करी। कवि कहते हैं कि पेट के लिए ही सभी व्यक्ति है वो ऊंचे नीचे कर्म कर रहे हैं, अच्छे हो या बुरे, वो पेट की आग को शांत करने के लिए ऊंचे नीचे कर्म कर रहे हैं। धर्म अधर्म भी यदि वो कर रहे हैं, जानबूझकर कर रहे हैं, तो भी पेट की आग को शांत करने के लिए ही कर रहे हैं। आगे कवि कह रहे हैं कि पेट ही को पचत बेचत बेटा बेट की। तुलसीदास कहते हैं कि गरीबी या निर्धनता की भयानकता इतनी है कि कुछ तो लोग इतने मजबूर हो जाते हैं, इतने लाचार हो जाते हैं कि पेट की आग को शांत करने के लिए अपने बेटे और बेटियों को भी बेच रहे हैं। आगे तुलसीदास कहते हैं, तुलसी बुझाई एक राम घन श्याम ही ते। तुलसीदास कहते हैं कि अब तो एक राम नाम का ही सहारा है, यानी राम नाम रूपी ही एक सहारा है। एक राम नाम रूपी जो घन श्याम है, जो बादल है, वही इस आग को शांत कर सकता है। वो कहते हैं कि पेट में लगी आग, आगी बड़वागी ते बड़ी है आगी पेट की। तुलसीदास कहते हैं कि बड़वागी ते यानी समुद्र में लगने वाली आग से भी अधिक भयंकर आग है पेट की। तो इसको केवल और केवल राम नाम रूपी घनश्याम यानी काला बादल ही शांत कर सकता है। तो साथियों, इस प्रकार ये पहला पद है, इसकी व्याख्या एक तरीके से यहाँ पूरी होती है। अब दूसरा जो कवित है, इसमें कवि ने अपने समय की जो गरीबी है, जो जीविका विहीनता है, जो बेरोजगारी है, उसका चित्रण करते हुए कवि कहते हैं कि खेती ने किसान को, भिखारी को ने भीख बली, बनिक को बनिज ने चाकर को चाकरी, जीविका विहीन लोग सिद्ध्यमान सोच बच, कहे एक एकन सो कहा जाई का करी, वेदु पुराण कही लोकु बिलोकियत, सांकरे सब पे राम राव रे कृपा करी, दारिदर दसानन दबाई दुनी दीन बंधु, दुरित दहन देखी तुलसी हाहा करी। प्रिय विद्यार्थियों, कवि तुलसीदास कहते हैं, कवि तुलसीदास अपने युग में व्याप्त दरिद्रता, गरीबी, भूखमरी, बेरोजगारी का सजीव चित्रण करते हुए कहते हैं कि किसानों को, खेती के पर्याप्त संसाधन उपलब्ध नहीं है। किसान खेती नहीं कर पाते, खेती ने किसान को, तो किसानों को खेती की सुविधा या उनके पर्याप्त संसाधन उपलब्ध नहीं है। भिखारी लोग हैं, उनको भी भीख नहीं मिलती है, उनको भी बलि नहीं मिल रही है, उनको भी दान नहीं मिल रहा है। व्यापारी लोगों का व्यापार ठप पड़ा है, वो भी ठीक ढंग से नहीं चल पा रहा है। और जो लोग नौकरी करने वाले हैं, चाकर जो लोग नौकरी वाले हैं या जो लोग किसी की सेवा शुश्रूषा करके अपना धंधा चलाते हैं, उनको भी नौकरी नहीं मिल पा रही है। कवि तुलसीदास कहते हैं कि सभी लोगों का रोजगार बंद है, सभी लोग जीविका विहीन हैं और आजीविका चलाने के लिए सभी लोग चिंतित हैं। तो वो क्या करते हैं, जीविका विहीन लोग सिद्धिमान सोचवश। बेरोजगारी के अभाव में लोग चिंता के कारण परेशान हैं, सिद्धिमान सोचवश, और वो एक ही बात सोच रहे हैं और सोचते हुए वे एक दूसरे से पूछ रहे हैं कि कहे एक एकन सो का जाई का करी। बेरोजगारी के कारण लोग चिंता में हैं और चिंता के कारण वो सोच रहे हैं और एक दूसरे से पूछ रहे हैं कि ऐसी दशा में, ऐसे विपरीत हालात में हम कहाँ जाए और क्या करें। लोग कहते हैं कि वेदु पुराण कही, वेदों और पुराणों में कहा गया है और संसार में देखा भी गया है कि जब संकट का समय आता है तो भगवान राम उन पर कृपा करते हैं। वेदों और पुराणों में बताया गया है और अक्सर संसार में यह देखा भी गया है। लोग कहते हैं कि यहाँ पर राम के बाद में संबोधन आया है, लोग कहते हैं कि हे राम, जब जब इस संसार पर संकट आया है तो आपने लोगों पर दया की है, आप लोगों पर दया करते हैं, इसलिए दीन बंधु, हे दीन बंधु, हे गरीबों पर दया करने वाले ईश्वर, दारिदर दशानन, दरिद्रता रूपी रावण ने इस संपूर्ण संसार को दबा रखा है, अपने आगोश में ले रखा है। इसलिए दुरित दहन देखी तुलसी हा हा करी। संसार को इस प्रकार गरीबी की आग में, दरिद्रता की आग में जलते देखकर तुलसी के मुंह से हाय हाय की ध्वनि निकलती है, हाय हाय की पुकार निकलती है। अर्थात तुलसीदास कहते हैं कि संसार में गरीबी रूपी रावण है, वो इस दुनिया को जला रहा है, इस दुनिया को अपना ग्रास बना रहा है। इसलिए हे राम, आप ही इस दुनिया को बचाएं, आप ही इस दुनिया की रक्षा करें। तो प्रिय विद्यार्थियों, इसमें एक तरीके से निर्धनता और गरीबी है उसकी भयावहता, उसकी भयंकरता का चित्रण किया है। लोग किस प्रकार बेरोजगार है, लोग किस प्रकार आजीविका विहीन है, लोग किस प्रकार अपनी आजीविका के बारे में सोच रहे हैं, किस प्रकार लोग चिंतित है और किस प्रकार इस गरीबी यानी गरीबी रूपी दरिद्रता रूपी दशानन है वो इस दुनिया को दबा रखा है, दबा रहा है। किस प्रकार इससे लोग बाहर आना चाहते हैं, राम से वो क्या पुकार कर रहे हैं, तुलसीदास राम से क्या पुकार कर रहे हैं, इसी का इस कविता के अंदर चित्रण हुआ है। इसके बाद जो कविता है उसमें तुलसीदास ने अपने आप को संसार से बिल्कुल निरपेक्ष बताया है। तुलसीदास कह रहे हैं कि संसार मेरे बारे में क्या राय रख रहा है, इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं तो राम का सेवक हूँ। तुलसीदास कहते हैं, धूत कहो अवधूत कहो रजपूत कहो जुलाह कहो को, काहू की बेटी सो बेटा ने ब्याहू, काहू की जाति बिगाड़ने सो। तुलसीदास सर नाम गुलाम को है राम को, जाको रुचे सो कहो कछु औ, मांगी के खेबो मस्जिद को सोईबो, लेबो को एको न देबो को दो। तुलसीदास कहते हैं कि यदि लोग मुझे धूत कहते हैं या मुझे सज्जन कहते हैं, परमहंस कहते हैं, कुछ लोग मुझे रजपूत यानी क्षत्रिय कहकर मेरी महिमा मंडन करते हैं, तो कुछ लोग मुझे जुलाहा कहकर नीचा भी समझते हैं। कहने का अर्थ यह है कि मेरी चाहे प्रशंसा करो चाहे मेरी निंदा करो, मुझे किसी से कुछ लेना देना नहीं है। कवि तुलसीदास कहते हैं कि मुझे चाहे छोटा कहे चाहे मुझे बड़ा कहे, मैं इस बात की चिंता बिल्कुल नहीं करता। क्यों? काहू की बेटी सो बेटा नहीं ब्याहो, क्योंकि मुझे तो किसी की बेटी से अपने बेटे का विवाह नहीं करना है और न ही मैं ऊंची या नीची जाति का आ, अपने आप को मानकर किसी की जाति को बिगाड़ना चाहता हूँ। मैं किसी की जाति बिगाड़ना भी नहीं चाहता। लोग मुझे छोटा समझे या लोग मुझे बड़ा समझे, छोटा समझ के समझे तो भी मैं किसी की जाति बिगाड़ने वाला नहीं हूँ, क्योंकि मुझे इस बात का डर नहीं है कि मुझे अपनी बेटे का ब्याह है वो किसी की बेटी से करना है, इसलिए मुझे ऊंच नीच के रूप में किसी प्रकार का कोई डर नहीं है। तुलसीदास आगे कहते हैं कि तुलसी सर नाम गुलामू है राम को। तुलसीदास कहते हैं कि मैं तो राम का विश्व प्रसिद्ध यानी संसार प्रसिद्ध, सरनाम यानी लोक प्रसिद्ध राम का दास हूँ, राम का गुलाम हूँ, राम का सेवक हूँ, इसलिए जिसको जो अच्छा लगे वो कहे, जाको रुचे सो कहे कछु औ। इसलिए जिसको जो अच्छा लगे वो मेरे बारे में कहे, मुझे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं तो मांग कर खो खाता हूँ, मस्जिद में जाकर सोता हूँ, मुझे न किसी से कुछ लेना है न किसी को कुछ देना है, तो मुझे इस संसार की क्या परवाह है, लोग मेरे बारे में क्या कह रहे हैं क्या सोच रहे हैं, इस बात से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पर तुलसीदास ने एक तरीके से सामाजिक समरसता का संदेश भी दिया है। उनका लोक प्रसिद्ध जो रूप है वो सामने आया है। राम के वो परम भक्त थे और राम को स्वामी मानकर स्वयं को उनका दास मानते हुए दास्य भाव की भक्ति वो राम की करते थे। तो साथियों, इस प्रकार ये तीन यहाँ पर दो कवित और एक सवैया यहाँ पर पूरे होते हैं। आगे के वीडियो में हम पढ़ेंगे लक्ष्मण मूर्छा और राम का विलाप। तब तक आप वीडियो को देखते रहिए, वीडियो को शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलेंगे इसके आगे वाले भाग के साथ, तब तक आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।